मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार 2024 का ये पहला मन की बात का कारकम है अमरुत काल में एक नई उमंग है, नई तरंग है दो दिन पहले हम सभी देशवासियों ने 75 वा गणतंत्र दिवस बहुत दुमधाम से मनाया है इस साल हमारे समिधान के भी 75 वर्ष हो रहे हैं और सुप्रिम कोड के भी 75 वर्ष हो रहे हैं हमारे लोकतंत्र के ये पर्व मदरब डेमोकरिसी के रूप में भारत को और ससक्त बनाते हैं भारत का समिधान इतने गहन मन्थन के बात बना है कि उसे जीवन तस्तावेच कहा जाता है इसी सम्मिधान की मूलप्रति के तीसरे अध्याय में भारत के नागरीकों के मुलभूत अधिकारों का वणन किया गया है और ये बहुत दिल्चस्प है कि तीसरे अध्याय के प्रारम में हमारे सम्मिधान निर्माताओं ने भगवान राम, माता सीता और लक्ष्मन जी के चित्रों को सान दिया था प्रभु राम का शासन हमारे सम्मिधान निर्माताओं के लिए भी प्रेणा का स्रोत था और इसलिए 22 जनवरी को अयोध्या में मैंने देव से देश की बात की थी, राम से राष्ट्र की बात की थी साथियों, आयोध्या में प्राण प्रतिष्णा के अवसर ने देश के करोणों लोगों को मनों एक सुत्र में बांद दिया है सबकी भावना एक, सबकी भक्ती एक, सबकी बातों में राम, सबके रदय में राम देश के अनेकों लोगों ने इस दवरान राम भजन गाकर उन्हें स्री राम के चरणों में समर्पित किया 22 जनवरी की शाम को पूरे देश ने राम जोती जड़ाई, दिवाली मनाई इस दवरान देश ने सामुहिकता की शक्ती देखी, जो विक्सिद भारत के हमारे संकल्पों का भी बहुत बड़ा आधार है मैंने देश के लोगों से आगर किया था कि मकर संक्रांती से 22 जनवरी तब स्वच्छता का अभ्यान चलाया जाए मुझे अच्छा लगा कि लाखों लोगों ने स्रद्धावाओं से जुड़कर अपने ख्षेत्र के धार्मिक स्थनों की सापसफाई की मुझे कितने ही लोगों ने इस से जुड़ी तस्विरे बेजी हैं, वीडियो बेजे हैं ये भावना रुकनी नहीं चाहिए, ये अभ्यान रुकना नहीं चाहिए सामोहिक ताकी यही शक्ती हमारे देश को सफलता की नई उचाई पर पहुचाएगी मेरे प्यारे देश्वासियों, इस बार 26 जन्वरी की परेड बहुत ही अधभूत रही लेकिन सबसे ज़्यादा चर्चा परेड में विमेन पावर को देख कर हुई जब करतव्य पर्थ पर केंद्रिय सुरक्षा बनों और दिल्ली पुलिस की महिला टुकडियों ने कदमताल सुरू किया तो सभी गर्व से भर उठे महिला बैंड का मार देख कर उनका जबरदेस तानमिल देख कर देश विदेश में लोग जूम उठे इस बार परेड में मार्च करने वाले 20 दस्तों में से 11 दस्ते महिलाओं के ही थे हमने देखा कि जो जाकी निकली उसमें भी सभी महिला कलाकार ही थी जो सांस्कृतिक कारकम ही है उसमें भी करीब डेड़ हजार बेटियों ने हिस्सा लिया था कई महिला कलाकार संख नादस्वरम और नागदा जैसे भारतिय संगीत बाध्ययंत्र बजा रही थी डियार्डियों ने जो जहांकी निकाली उसने भी सभी का ध्यान खीचा उसमें दिखाया गया कि कैसे नारी शक्ती जल थल नव साइबर और स्पेस हर शेत्र में देश की सुरक्षा कर रही है 21 सदी का भारत ऐसे ही विमेन लेड डेवलोपमेंट के मंत्र के साथ आगे बढ़ रहा है साथियों आपने कुछ दिन पहले ही अर्जुन एवर्ड समारों को भी देखा होगा इसमें राष्टपती भवन में देश के कई होनहार खिलाडियों और एथलीटों को सम्मानित किया गया है यहां भी जिस एक बात ने लोगों का खुब ध्यान खीचा वो थी अर्जुन पुरस्कार पाने वाली बेटिया और उनकी लाइब जर्नीज इस बार तेरा विमेन एटलेट्स को अर्जुन एवर्ड से सम्मानित किया गया है इन विमेन एटलेट्स ने अनेकों बड़े टोर्नामेंटों में हिस्सा लिया और भारत का पर्चम लहराया शारिरिक चुनोतिया आर्थिक चुनोतिया इन साहसी और टैलेंटेड खिलाडियों के आगे टिक नहीं पाई बदलते हुए भारत में हर छेत्रे महमरी बेटियां देश की महलाएं कमाल करके दिखा रही है एक और छेत्र हैं जहां महलाओंने अपना पर्चम लहराया है वो है सिल्फ हेल्प ग्रूप आज विमन सिल्फ हेल्प ग्रूप्स की देश में संख्या भी बड़ी है और उनके काम करने के दाइरे का भी बहुत विस्तार हुआ है वो दिन दूर नहीं जब आपको गाउं गाउं में खेतों में नमो ड्रोन दीदियां ड्रोन के माद्यम से खेती में मदद करती हुई दिखाई देगी मुझे यूपी के बहराईच में स्थानिये चीजों के उप्योग से बायो फर्टिलाइजर और बायो पेस्टिसाइड तैयार करने वाली महिलाओं के बारे में पता चला सेल्फ हेल्फ गुरुप से जुड़ी नीविया बेगंपूर गाउं की महला है काय के गोबर नीम की पत्तियां और कई तरह के आउसद्य पौधों को मिलाकर बायो फर्टिलाइजर तैयार करती है इसी तरह ये महलाएं अद्रक लसून प्याज और मिर्च का पेस्ट बनाकर और अर्गेनिक पेस्टिसाइड भी तैयार करती है इन महलाओं ने मिलकर उन्नती जैविक इकाई नाम का एक संगठन बनाया है यह संगठन बायो फ्रोडस को तैयार करने में इन महलाओं की मदद करता है इनके द्वारा बनाए गए बायो फर्टिलाइजर और बायो साइट्स की मांग भी लगातार बढ़ रही है आज आसपास के गाउं के छे हजार से ज़्यादा किसान इनसे बायो प्रोडक्ट खरीद रहे हैं इससे सेल्फ हेल्फ ग्रुप से जुड़ी इन महलाओं की आयबड़ी हैं और उनकी आर्थिक स्थिती भी बहतर हुई है मेरे प्यारे देशवासियों मन की बात में हम ऐसे देशवासियों के प्रयासों को सामने लाते हैं जो निस्वार्थ भावना के साथ समाज को देश को ससक्त करने का काम कर रहे हैं ऐसे में तिन दिन पहले जब देश ने पद्म पुरसकारों का एलान किया है तो मन की बात में ऐसे लोगों की चर्चा स्वाभाविक है इस बार भी ऐसे अनेकों देश्वाशियों को पद्म सम्मान दिया गया हैं जिनोंने जमीन से जूड़ कर समाज में बड़े-बड़े कि बारे में जानने को लेकर देश भर में बहुत उत्सुकता दिखी है मीडिया की हेडलाइन से दूर अकबारों के फ्रंट पेज से दूर ये लोग बिना किसी लाइम लाइट के समाज सेवा में जुटे थे हमें इन लोगों के बारे में पहले शाहिद इकुछ देखने सुनन को मिला है लेकिन अब मुझे खुशी है कि पदम सम्मान गोशित होने के बाद ऐसे लोगों की हर तरप चर्चा हो रही है लोग उनके बारे में जादा से जादा जानने के लिए उत्सुक है पदम पुरसकार पाने वाले ये अधिकतर लोग अपने अपने ख्षेत्र में महिया करवा रहा है तो कोई बे सहारों के लिए सीर पर छत का इंतजाम कर रहा है कुछ ऐसे भी हैं जो हजारों पैड लगा कर प्रकृति सवरक्षन के प्रयासों में जूटे हैं एक ऐसे भी हैं जिनोंने चावल की छेसो पचास से अधिक किस्मों के सवरक्षन का काम किया ह एक ऐसे भी हैं जो ड्रक्स और सराब की लट की रोक थाम के लिए समाज में जागरूपता फैला रहे हैं कई लोग तो सेल्फ हेल्फ ग्रूप विशेश कर नारी शक्ति के अभ्यान से लोगों को जोडने में जुटे हैं देश वाज्यों में इस बात को लेकर भी बहुत प्रसंदता है कि सम्मान पाने वालों में तीस महिलाएं हैं ये महिलाएं जमिनी स्तर पर अपने कारियों से समाज और देश को आगे ले जा रही हैं साथियों पद्म सम्मान पाने वालों में हर किसी का योगदान देश वाच्छों को प्रेरित करने वाला है. इस बार सम्मान पाने वालों में बड़ी संख्या उन लोकों के हैं जो सास्त्रिय नृत्य, सास्त्रिय संगीत, लोक नृत्य, थियेटर और बजन की दुनिया में देश का नाम रोशन कर रहे हैं, प्राकृत, मालवी और लंबाडी भाषा में बहुती शांदार काम करने वालो को भी ये सम्मान दिया गया है, विदेश के भी कई लोगों को पद्म पुरसकार से सम्मानित किया गया है, जिनके कारियों से भारत के संस्कृति और विरासत को नई उंचाई मिल रही हैं, इनमें फ्रांस, ताइवान, मेक्सिको और बंगलादेश के नागरिक भी शामिल है साथियों, मुझे इस बात की बहुत खोशी है कि पिछले एक दसक में पद्म सम्मान का सिस्टेम पूरी तरह से बदल चुका है, अब ये पीपर्स पद्मा बन चुका है, पद्म सम्मान देने की ववस्ता में कई बडलाव भी हुये हैं, अब इसमें लोगों के पास खुद को भी नॉमिनेट करने का मौका रहता है, यही वजय है कि इस बार 2014 की तुल्ना में 28 गुना ज्यादा नॉमिनेशन प्राप्त हुए हैं, इससे पता चलता है कि पद्म सम्मान की प्रतिष्टा, उसकी विश्वस्तियता, उसके प्रति सम्मान हर बर्स बढ़ता जा रहा है, म मेरे प्यारे देश्वासियों कहते हैं, हर जीवन का एक लक्ष होता है, हर कोई एक लक्ष को पुरा करने के लिए ही जन में लेता है, इसके लिए लोग पूरी निष्ठा से अपने कर्तवियों का पालन करते हैं, हमने देखा है कि कोई समाज स्यवा के माध्यम से, कोई सेना में भरती होकर कोई अगली पीडी को पढ़ा कर अपने कर्तवियों का प्लान करता है लेकिन साथियों हमारे बीच ही कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो जीवन के अंत के बाद भी समाज जीवन के प्रती अपने दाहित्मों को निभाते हैं और इसके लिए उनका माध्यम होता है अंग दान हाल के वर्षों में देश में एक हजार से अधिक लोग ऐसे रहे हैं जिनोंने अपनी मृत्यू के बाद अपने अंगों का दान कर दिया ये निर्णे आसान नहीं होता लेकिन ये निर्णे कई जिन्दिगियों को बचाने वाला होता है मैं उन परिवारों की भी सरहाना करूंगा जिनोंने अपने करीबियों की आखरी इच्छा का सम्मान किया आज देश में बहुत से संगठन भी इस दिशा में बहुत प्रेरक प्रयास कर रहे हैं कुछ संगठन लोगों को अंगदान के लिए जागरुक कर रहे हैं कुछ संगठन करने के इच्छुक लोगों का रेजिस्ट्रेशन कराने में मदद कर रही हैं ऐसे प्रयासों से देश में औरगन डोनेशन के प्रती सकारात्मक माहुल बन रहा है और लोगों की जिन्गिया भी बच रही है मेरे प्यारे देश्वास्यों अब मैं आपसे भारत की एक ऐसी उपलब्दी साजा कर रहा हूँ जिससे मरीजों का जीवन आसान बनेगा उनकी परेशानी कुछ कम होगी आप में से कई लोग होंगे जिन्हें इलाज के लिए आईरवेट, सिद्धा या यूनानी की चिकत्सा पद्धती से मदद मिलती है लेकिन इनके मरीजों को तब समस्या होती है जब इसी पद्धती के किसी दूसरे डॉक्टर के पर जाते है इन चिकत्सा पद्धतियों में बिमारी के नाम, इलाज और दवाईयों के लिए एक जैसी भासा का इस्तमान नहीं होता है हर चिकत्सक अपने तरीके से बिमारी का नाम और इलाज के तौर तरीके लिखता है इससे दूसरे चिकत्सक के लिए समझ पाना कई बहुत मुश्किल हो जाता है दसकों से चली आ रही इस समझ्या का भी अब समाधान खोज लिया गया है मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि आईश मंत्राले ने आयुरुवेद, सिद्ध और युनानी चिकत्सा से जुड़े डेटा और शब्दावली का वर्गी करण किया है इसमें बिष्ट्व, स्वास्त, संगठन ने भी मदद की है दोनों के प्रयासों से आयुरुवेद, युनानी और सिद्ध चिकत्सा में बिमारी और इलाज के जुड़ी सब्दावली की कोडिंग कर दी गई है इस कोडिंग की मदद से अब सभी डॉक्टर, प्रिस्किप्शन या अपनी पर्ची पर एक जैसी भाषा लिखेंगे इसका एक फाइदा ये होगा कि अगर आप वो पर्ची लेकर दूसरे डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर को इसकी पूरी जानकारी उस पर्ची से ही मिल जाएगी आपकी बिमारी, इलाज, कौन-कौन सी दवाएं चली हैं, कब से इलाज चल रहा है, आपको किन चीजों से अलर्जी हैं, ये सब जानने में उस पर्ची से मदद मिलेगी इसका एक और फाइदा उन लोगों को होगा जो रिसर्च के काम से जुड़े हैं दूसरे देशों के वैज्ञानिकों को भी बिमारी, दवाएं और उसके प्रभाव की पूरी जानकारी मिल जाएगी रिसर्च बढ़ने और कई वैज्ञानिकों के साथ साथ जूनने से ये चिकित्सा पद्धती और बहतर परणाम देंगे और लोगों का इनके प्रती जुकाओं बढ़ेगा मुझे विश्वास है इन आयुष पद्धतियों से जुड़े हमारे चिकित्सप इस कोडिंग को जंद से जल्द अपनाएंगे मेरे साथियों जब आयुष चिकित्सा पद्धती की बात कर रहा हूँ तो मेरी आँखों के सामने यानू जामो लोगों की भी तस्वीर आ रही है सुरुसी यानू अरुनाचल प्रदेश की रहने वाली है और हर्बल आउश्वदिय विशेसग्या है इन्होंने आदी जनजाती की पारमपारिक चिकित्सा प्रणाली को पुनरजीवित करने के लिए काफी काम किया है इस योगदान के लिए उन्हें इस बार पद्धम सम्मान भी दिया रहा है इसी तरह इस बार 36 गड़ के हेमचन माजी उनको भी पद्म सम्मान मिला है बैदराज हेमचन माजी भी आयूस चिकित सा पद्धती की मदद से लोगों का इलाज करते हैं 36 गड़ के नाराणपूर में गरीब मरीजों की सेवा करते हुए उन्हें पांच दसक से ज़्यादा का समय हो रहा है हमारे देश में आउरुवेट और हर्बन मेडिसिन का जो खजाना छिपा है उसके समरक्षक में सुरुसी यानू और हैमचन जी जैसे लोगों की बहुत बड़ी भूमी का है मेरे प्यारे देश वास्यों मन की बात के जरिये हमारा और आपका जो रिष्टा बना है वो एक दसक पुराना हो चुका है सोशल मीडिया और इंटरनेट के इस दौर में भी रेडियो पुरे देश को जोड़ने का एक ससक्त माध्यम है रेडियो की ताकत कितना बड़ला उला सकती है इसकी एक अनूठी मिशाल 36 गण में देखने को मिल रही है बीते करीब 7 वर्सों से यहां रेडियो पर एक लोगपुरिय कारकम का प्रसारण हो रहा है जिसका नाम है हमर हाथी हमर गोट नाम सुनकर आपको लग सकता है कि रेडियो और हाथी का भला क्या कनेक्शन हो सकता है लेकिन यही तो रेडियो की खुबी है 36 गण में आकासवाने के चार केंद्रों अंबिकापूर, राइपूर, बिलासपूर और राइगण से हर शाम इस कारकम का प्रसारन होता है और आपको जानकर हैरानी होगी कि 36 गण के रेडियों को जैसे ही रेडियो से हाथियों के जुन्ड के आने की जानकारी मिलती है वो सावदान हो जाते हैं जिन रास्तों से हाथि गुजरते हैं, उदर जाने का खत्रा टल जाता है इससे जहां एक और हाथियों के जुन्ड से नुक्सान की संभावना कम हो रही है वही हाथियों के बारे में डेटा जुटाने में मदद मिलती है इस डेटा के उप्योग से भविश में हाथियों के सवरक्षण में भी मदद मिलेगी यहां हाथियों से जुड़ी जानकारी सोचल मिडिया के जरिये भी लोगों तक पहुचाई जा रही है इससे जंगल के आसपास रहने वाले लोगों को हाथियों के साथ तालमेल बिठाना आसान हो गया है 36 गड़ की इस अनूटी पहल और इसके अनुभों का लाप देश के दूसरे बन छेत्रों में रहने वाले लोग भी उठा सकते हैं मेरे प्यारे देशवासियों इसी 25 जनवरी को हम सभी ने प्यास किये हैं साथियों आज देश के लिए उत्सा की बात ये भी है कि दुनिया के अनेक डाले थे आज ये आंकड़ा काफी बढ़ चुका है देश में ना सिर्फ वोटरों के संख्या में बुरुद्धी हुई है बलकि टर्नाउट भी बढ़ा है हमारे युवा वोटरों को रजिस्ट्रेशन के लिए ज़ादा मोके मिल सके इसके लिए सरकार ने कानून में भी परिवर्तन किया है मुझे ये देखकर भी अच्छा लगता है कि वोटरों के बीच जागरुकता बढ़ाने के लिए सामूदाइक स्थर पर भी कई प्रयास हो रहे हैं कहीं लोग गर गर जाकर वोटरों को मद्दान के बारे में बता रहे हैं कहीं पेंटिंग बनाकर कहीं नुकर नाटकों के जरिये युवाओं को आकर्सित किया जा रहा है ऐसे हर प्रयास हमारे लोगतंत्र के उस्षों में अलग अलग रंग भर रहे हैं मैं मन की बात के माध्यम से अपने फर्स्ट टाइम वोटर्स को कहूंगा कि वो वोटर लिस्ट में अपना नाम जरूर जुड़वाएं नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल और वोटर हेल्प लाइन एप के जरिये वो इसे आशानी से ओनलाइन पुरा कर सकते हैं आप ये हमेशे आद रखें कि आपका एक वोट देश का भाग्य बदर सकता है देश का भाग्य बना सकता है मेरे प्यारे देशवास्यों आज 28 जन्वरी को भारत की दो ऐसी महान विभूतियों की जन्म जैन्ति भी होती हैं जन्नोंने अलगलग कालखन में देश भक्ती की मिथाल कायम किये हैं आद देश पंजाब केश्री लाला लाजपत राई जी को स्रद्धांजली दे रहा है लाला जी स्वतंत्रता संगराम के एक ऐसे सेनानी रहे जन्नोंने विदेशी सासन से मुक्ती दलाने के लिए अपने प्राणों की आहूती दे दी लाला जी के व्यक्तित्व को सिर्फ आजादी की लड़ाई तक सिमित नहीं किया जा सकता वो बहुत दुरदर्शी थे उन्होंने पंजाब नेशनल बैंक और कई अन्य समस्ताओं के निर्मान में एहम भूमी का निभाई थी उनका उदेश स्रिफ विदोशियों को देश से बहार निकालना ही नहीं बलकि देश को आर्थिक मजबूती देने का विजन भी उनके चिंतन का एहम हिस्सा था उनके विचारों और उनके बलीवदान ने बगत स्वी को बहुत प्रभावित किया था आज फिल्ड मार्सल के एम करियप्पा जी को भी स्रद्धापुर्वक नमन करने का दीन है उन्होंने इतिहास के महत्पपुन दौर में हमारी सेना का नेत्रुत्वकर साहस और शावरिय की मिथाल कायम की थी हमारी सेना को शक्तिशाली बनाने में उनका महत्पपुन योगदान है मेरे प्यारे देशवासियों आज खेलों की दुनिया में भी भारत नीत नई उचाईयों को छू रहा है स्पोर्ट की दुनिया में आगे बढ़ने के लिए जरूरी है कि खिलारियों को जादा से जादा खेलने का मौका मिल है और देश में बली भाती के स्पोर्स टूर्णामेंट भी आयुजित हो इसी सोच के साथ आज भारत में नए नए स्पोर्स टूर्णामेंट आयुजित किये जा रहे है कुछ दिन पहले ही चेन्नाई में खेलो इंडिया यूद गेम्स का उद्गाटन किया इसमें देश के पांच हजार से ज़्यादा एटलेट्स हिस्सा ले रहे हैं मुझे खुशी है कि आज भारत में लगाता ऐसे नए प्लेट्फरम तयार हो रहे हैं जिन में खिलाडियों को अपना सामर्थ दिखाने का मोका मिल रहा है ऐसा ही एक प्लेट्फरम बना है बीच गेम्स का जो दीव के अंदर उसका आयोजन हुआ था आप जानते ही हो दीव केंदर सासीत प्रदेश है सोमनाती बिलकुल पास है इस साल की सुरुवात में ही दीव में इन बीच गेम्स का आयोजन किया गया ये भारत का पहला मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम्स था इनमें तग अफ वार, सी स्विमिंग, पैंचक सिलेट, मल्खम, बीच वालीबॉर, बीच कबड़ी, बीच सौकर और बीच बॉक्सिंग जैसे कंपुटिशन हुए इनमें हर प्रतियोगी को अपनी प्रतिभाद दिखाने का भरपुर मोका मिला और आपको जानकर हैरानी होगी कि इस टूर्णामेंट में ऐसे राज्यों से भी बहुत से किलाड़ी आए जिनका दूर दूर तक समंदर से कोई नाता नहीं है इस टूर्णामेंट में सबसे ज़्यादा मेडल भी मध्यप्रदेशने जीते जहां कोई सी बीच नहीं है खेलों के प्रति यही टंप्रामेंट किसी भी देश को स्पॉर्ट्स की दुनिया का सर्ताज बनाता है मेरे प्यारे देशवाशियों मन की बात में इस बार मेरे साथ इतना ही फरवरी में आपसे फिर एक बार बात होगी देश के लोगों के सामुहिक प्रयासों से व्यक्तिगत प्रयासों से कैसे देश आगे बढ़ रहा है इसी पर हमारा फोकस होगा साथियो कल 29 तारिक को सुबह 11 बजे हम परिक्षा पे चर्चा भी करेंगे परिक्षा पे चर्चा का ये सांत्वा संस्करन होगा एक ऐसा कारकम है जिसका मैं हमेशा इंतजार करता हूँ इससे मुझे स्टूडन्स के साथ बातचीत करने का मोका मिलता है और मैं उनके परिक्षा संबंदी तनाव को कम करने का भी प्रयास करता हूँ पिछले साथ वर्सों में परिक्षा पे चर्चा सिक्षा और परिक्षा से संबंदी कई मुद्दों पर बात्चीत करने का एक बहुत अच्छा माध्यम बनकर उपरा है मुझे खुशी है कि इस बार सवाँ दो करोड से अधिक विद्यार्थ्यों ने इसके लिए रेजिस्ट्रेशन कराया है और अपने इन्पूट भी दिये हैं मैं आपको बता दू कि जब हमने पहली बार 2018 में ये कारकम शुरू किया था तो ये संख्या केवल 22,000 थी स्टूडन्स को प्रिद्ध करने के लिए और परिक्षा के तनाव के बारे में जागुरुपता फैलाने के लिए बहुत से अभिनव प्रयास भी किये गया है मैं आप सभी से विशेश कर युवाओं से विद्यार्थियों से आग्रह करूँगा कि वे कल रिकॉर्ड संख्या में शामिल हो मुझे भी आप से बात करके बहुत अच्छा लगेगा इनी सब्दों के साथ मैं मन की बात के इस एपिसोड में आप से बिदा लेता हूँ जल्द ही फिर मिलेंगे धन्यवाद